Hi everyone, welcome back to my channel, this is me, SHINee आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कने जा रही हूँ My 2022 YouTube Earning 2022 साल में पूरे साल का जो मेरा YouTube का Earning है वो मैं आज इस वीडियो में शेयर करूँगी कुछ दिनों पहले एक Q&A वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि मैं इस वीडियो को फिल्म करूँगी और अभी तक मुझे December month की payment नहीं receive हुई है वो मुझे January end या February 1st में receive होगी तो आप में से कई लोगोंने comment किया था उस वीडियो के नीचे कि जो December month का payment होगा वो मैं next किसी वीडियो में share कर लूँगी फिल्हाल मुझे जल्द से जल्द जो January से November का payment है उसका एक अलग से वीडियो आप लोगों के से share करने के लिए बहुत ज़्यादा request आए थी लेकिन उससे पहले let me clear something with you all जब आपका channel monetize हो जाता है तब आप Google के एक employee बन जाते हो Google Partner Program में आप एक हिस्सा बन जाते हो जिसे कि आपको Google से payment मिलती है घर में एक pin भेजते हैं वो Google Office से तो वो pin जब आप upload करते हो उसके बाद से Google आपको payment करते हैं हर महीने It's like a government job आपको हर महीने payment मिलेगी अगर आपकी जो earning है महीने का वो hundred dollars से ज़्यादा होता है तो आज की तारिक में hundred dollars मतलब 8000 रुपए approximately ऐसा होता है तो मैंने पहले जितनी भी payment related videos share किया है मैंने screenshot भी share किया था तो सब कुछ dollar में था क्योंकि ये सारे payments वगेरा dollar में ही होते है because these are international payments obviously तो dollar का count कई लोगों को problem होता है आप simply google में जाकर अगर search करोगे one dollar is equal to how much तो आपको मिल जाएगी आज की तारिक पे एक dollar का जो Indian amount है वो but मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों को Indian rupees में ही पूरा amount बताऊंगी dollars में confused नहीं करूंगी वही लोगों का ये misconception होता है कि जितने subscribers उतना payment ऐसा नहीं होता है आपके one lakh subscriber हो सकते है but आपके views बहुत कम है तो आपको काफी कम payment भी मिल सकती है it totally depends on the views that you get जितने views आपको मिलेंगे उतने ही ads लोग देखेंगे जब आप कोई video open करते हो तो सबसे पहले add आता है या फिर video के बीच में add आता है तो उस ads से earning होती है बोथ YouTube को भी और जो creator है जिसका video आप देख रहे हैं उनको भी earning होती है उसी same ads से अब देखें December का पूरा month चला गया अभी December का जो earning है वो मुझे मिलेगा January end में 2022 में YouTube algorithm काफी change होई है पहले सिर्फ हमें video से ही पैसे मिलते थे लेकिन अभी YouTube Shorts भी आ गया है तो आजकल Short Form content जादा चलती है तो YouTube revenue थोड़ा कम हो गया है as compared to previous years YouTube Shorts पे अगर आपका शौट वाइरल हो गया तो आपको पैसे मिलेंगे लेकिन अगर शौट वाइरल नहीं हुआ तो YouTube Shorts में कोई पैसा नहीं है सिर्फ views और subscribers ही बढ़ते है तो in my case मुझे अभी तक YouTube Shorts की तरफ से कुछ भी पैसा नहीं रिसीव हुआ है मेरे जितने भी earnings हुई है YouTube से आज तक वो सिर्फ और सिर्फ long form content की वज़े से ही है और दूसरा एक earning method है वो है brands paid promotions, collaborations, बहुत सरे types के collab वगेरा होते है अगर आप चाहते हैं उसके उपर में एक video बनाओ तो वो एक अलग सा topic है उसके उपर में अलग से एक video में share करूँगी definitely but brand से भी पैसे मिलते हैं हमें वो अच्छा amount है तो ये जो brand वगेरा है इसके उपर में अलग से video में share करूँगी अगर आप लोग interested हो तो ही नीचे comment करके जबर मुझे बताएगा but इस video में मैं सिर्फ और सिर्फ Google AdSense की तरफ से जो earning है वो में share करूँगी अगर मैं अलग-अलग महीने में कितना amount earning हुई है ये मैं बताने जाओं तो बहुत time भी लग जाएगा और ज्यादा आप समझ भी नहीं पाऊंगे क्योंकि सब dollars में है और taxes की वज़े से कुछ percentage कट हो जाती है मतलब अगर suppose कि 10,000 रुपे मेरी earning है तो उसमें से 1,000 रुपे tax में चला गया वो लोग कट करके ही हमें जो 9,000 रुपे है वो देंगे तो ऐसा एक calculation होता है तो मैं सब कुछ calculate करके आप लोगों के साथ share कर रही हूँ किसी महीने में जादा amount हुआ earning किसी महीने में बहुत ही कम हुआ तो on an average अगर 2022 साल में हर महीने का मेरा payment average में मैं calculate करो तो वो 20,000 के आसपास है जो इंडिन रुपीज है उसमें 20,000 पर मन्त ऐसा कुछ calculation है तो इतना ही amount मेरे हर महीने में हुआ है अगर मैं average में calculate करो और विसल ऐसा नहीं है कि हर महीने ही मुझे 20,000 रुपए मिले है ऐसा नहीं है कुछ महीने में 20,000 रुपए मिले कुछ महीने में कम मिले कुछ महीने में जादा भी मिले तो मैंने average करके आप लोगों पिसाद शेयर किया है और हाँ ऐसा नहीं है कि बहुत ही एजी है वैसे कमाना YouTube में रिस्की प्रोफेशन है बहुत जादा रिस्क है इसमें कभी कबार आपका चैनल अच्छा चल रहा है लेकिन ऐसा भी होता है कि चैनल बिल्कुल डूप गया और चैनल टर्मिनेट हो गया तो बहुत ही जादा एक रिस्की प्रोफेशन है तो अगर आपके मन में कुछ भी क्वेरी है YouTube related आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं मैं हर कमेंट को पढ़ती हूँ उसका reply करती हूँ So that's it for today's video वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करे शेयर करें And don't forget to subscribe to my channel Thanks for watching, bye